नमस्कार दोस्तों, मैं दीप्ति गुप्ता स्वागत करती हूँ आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल Pariksha Plus पर। आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे इंग्लिश के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। एक वीडियो में हम लोग पंद्रह क्वेश्चंस ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। आपके एक सेट में थर्टी क्वेश्चन आते हैं। मैं दो हज़ार अठारह का पेपर आपको सॉल्व करा रही हूँ। बाकी के पंद्रह क्वेश्चन जो हैं वो हम इस वीडियो में सॉल्व करने वाले हैं। ठीक है, वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। क्वेश्चन आपके किस लेवल के आते हैं, सरल आते हैं, कठिन आते हैं या किस तरीके के आते हैं, आपको ये देखने को मौका ज़रूर मिलेगा। ठीक है, तो I hope आपको वीडियोस, ये छोटे-छोटे वीडियोस बिल्कुल पसंद आ रहे होंगे। इस तरीके से मैं और भी वीडियोस लाती रहूँगी। एग्जाम तक आपके सारे प्रीवियस ईयर सॉल्व कराने की पूरी कोशिश करूँगी। वीडियो को शुरू करने से पहले सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि हमारे यहाँ बैचेस रनिंग है सुपर टेट का और यूपी टेट का और सी टेट का। यूपी टेट का तो आपको एग्जाम ही होने वाला है। बाकी कोर्सेज के बैच रनिंग है, तो आप सभी अगर इंटरेस्टेड है तो आप इन दोनों नंबर पे कॉल करके बैच की जानकारी ले सकते हैं और अगर आपको पसंद आता है तो इनरोल भी हो सकते हैं। आपको काफ़ी अच्छी क्वालिटी कंटेंट आपको प्रोवाइड कराया जाएगा, वीडियो क्लासेस दी जाएंगी और प्रैक्टिस क्वेश्चंस कराए जाएंगे। क्लियर है आप सभी को? अब बिना अपने टाइम को ज़ाया किए हम लोग सबसे पहले क्वेश्चंस पे मूव करते हैं। पहला हमारा क्वेश्चन है कि which one of the following words is plural, यानी कि इन सभी चारों वर्ड्स में से कौन सा वर्ड ऐसा है जो कि प्लूरल है, ये आपको बताना है। डॉग है, फॉक्स है या गोट है या फिर माइस है। अब इतनी तो बेसिक चीज़ें आपको पता ही होंगी, बचपन से हम लोग इन चीज़ों को पढ़ते हुए आ रहे हैं। माउस का जो, माउस मीन्स चूहा होता है, इसका जो प्लूरल फॉर्म होता है वो हमारा क्या होता है, माइस होता है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर डी यहाँ से राइट हो जाएगा। क्लियर है? बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। क्वेश्चन नंबर टू आपसे पूछ रहा है कि which of the regarded as singular, यानी कि इन चारों में से कौन सा वर्ड ऐसा है जो कि सिंगुलर है। देखो डॉग्स तो हमारा प्लूरल है, ये ऑप्शन कट हो जाएगा। कैट्स भी प्लूरल है, कार्स भी प्लूरल है। ठीक है, अब बचा हमारा मैथमेटिक्स। मैथमेटिक्स देखने में तो प्लूरल लगता है, लेकिन ये हमारा सिंगुलर माना जाता है और सिंगुलर होता भी है, इसलिए आप लोग इसमें बिल्कुल कंफ्यूज मत होइएगा, हमेशा याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ से सही हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। क्वेश्चन नंबर थ्री आपसे पूछा गया है कि which of the following sentences is in active voice, यानी कि इन चारों में से कौन सा ऐसा सेंटेंस है जो एक्टिव वॉइस में है। पहला क्वेश्चन हम लोग पढ़ते हैं, he was asked to keep quiet. अब हम लोग इसका हिंदी मीनिंग निकालेंगे, आपको खुद समझ में आ जाएगा। यानी कि ही वॉज आस्क्ड, उसे कहा गया है चुप रहने को, यानी कि उसे चुप रहने को कहा गया है। अब आप इसमें देख पा रहे हैं ये चीज़ आपकी डायरेक्ट नहीं बोली गई है, लेकिन आपका इनडायरेक्ट वे में बोला गया है कि उसे चुप रहने को कहा गया है।
और अगर ये डायरेक्ट वे में बोलते तो कैसे कहते, उससे कहो कि चुप रहे, है ना। दोनों चीज़ों में डिफरेंस है। अगर आप डायरेक्ट वे में बोलते हैं तो एक्टिव कहलाता है, अगर आप इनडायरेक्ट वे में बोलते हैं तो वो पैसिव कहलाता है। इसलिए आपका ऑप्शन नंबर एक गलत हो जाएगा। A house was bought for fifty lakhs, यानी कि एक घर पचास लाख का खरीदा गया, ठीक है। ये भी हमारा किस में जा रहा है, पैसिव वॉइस में जा रहा है। I requested him to come in time, ठीक है, यानी कि मैंने उससे रिक्वेस्ट की कि तुम टाइम पर आ जाओ। ये हमारा एक्टिव वॉइस में आ रहा है क्योंकि इसमें डायरेक्ट बात कही गई, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर सी यहाँ से सही हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। फोर में आपसे पूछा है कि कौन सा पैसिव वॉइस है। इसी तरह से हम लोग इसमें पैसिव वॉइस पहचानने की कोशिश करेंगे। प्लीज़ माइंड योर बिजनेस, यानी कि वो कह रहा है कि कृपया आप अपने काम पर ध्यान दें, ठीक है। तो ये हमारा एक्टिव में हो जाएगा, इसलिए आपका ये गलत हो जाएगा। I kept quiet throughout the meeting, यानी कि मैंने पूरी मीटिंग में मैं शांत रहा, ये भी गलत हो जाएगा क्योंकि ये एक्टिव में है। He was assisted by a group of students, यानी कि इसमें जो है वो आपका कर्ता को इनडायरेक्ट वे में ग्रुप ऑफ स्टूडेंट से असिस्ट किया गया है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर सी यहाँ से सही हो जाएगा क्योंकि ये पैसिव वॉइस में है। क्लियर है आप सभी को? आप सभी पहचानना सीखिए इन चीज़ों को, जब आप सॉल्व करेंगे चीज़ों को तो आप ज़रूर इसमें समझ जाएंगे, ठीक है। तो आपको ऑप्शन नंबर सी यहाँ से सही हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। फाइव आपसे पूछ रहा है कि that is the man the police was seeking, यानी कि that is the man the police was seeking. इसमें इस सेंटेंस में जो दा है वो क्या है, वो आपसे पूछा गया है। What is the status of to the, ठीक है, ये आपसे यहाँ पे क्वेश्चन किया गया है। अब देखिए आपको मैं बताती हूँ कि आपके आर्टिकल कितने प्रकार के होते हैं। तीन प्रकार के होते हैं, एक ए होता है, एक एन होता है, एक दा होता है। तो जो दा होता है आपका वो डेफिनेट आर्टिकल में हमेशा यूज होता है, ठीक है। डेफिनेट चीज़ों में जो आर्टिकल यूज होता है उसे हम दा बोलते हैं, तो इसलिए आपका दा जो है वो आपका डेफिनेट आर्टिकल है। क्लियर है आप सभी को? ऑप्शन नंबर डी यहाँ से सही हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। सिक्स आपसे कह रहा है these students are most disobedient. इस सेंटेंस में स्टूडेंट्स का जेंडर आपको फाइंड करना है। देखो कोई क्लास होती है, क्लास चल रही है, अब क्लास में गर्ल्स और बॉयज़ दो तरीके के लोग पढ़ते हैं, ठीक है। अगर आप गर्ल्स बोलेंगे तो वो फेमिनाइन जेंडर हो जाएगा, अगर आप बॉयज़ बोलेंगे तो वो मैस्कुलाइन जेंडर हो जाएगा। लेकिन अगर आप स्टूडेंट्स बोलेंगे तो उसमें फेमिनाइन जेंडर भी आ जाएगा और मैस्कुलिन जेंडर भी आ जाएगा। इसलिए आपका स्टूडेंट जो होता है वो आपका क्या होता है, कॉमन जेंडर कहा जाता है। इसलिए आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ से सही हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। सेवन में आपसे पूछा गया है कि he was going along the road. आपको इसमें बताना है कि ये कौन सा टेंस है, ठीक है। He was going along the road. अब आप सभी को पता होगा कि वॉज और वर्ब के साथ जब I N G form लगती है तो आपका जो टेंस होता है वो कौन सा होता है, पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस होता है।
इसमें आपका क्या होता है, वॉज और वर प्लस आईएनजी फॉर्म होती है वर्ब की, ठीक है। क्लियर है आप सभी को? बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। एट में आपसे पूछ रहा है कि लैंग्वेज लर्निंग स्टार्ट्स फ्रॉम, यानी कि जो आप किसी भाषा को सीखते हैं तो वो कहाँ से शुरू होती है। अब मैं आप गाइज आप सभी को यहाँ से याद, इस बात को याद रखना है कि जब हमारी जो लैंग्वेज लर्निंग होती है उसमें चार तरीके की स्किल्स होती है हमारी, एल एस आर डब्ल्यू, यानी कि लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग और राइटिंग, ठीक है। तो पहली जो आपकी स्किल है वो कौन सी होती है, लिसनिंग, यानी कि आप सबसे पहले सुनना शुरू करते हैं, तो आपका ऑप्शन नंबर सी यहाँ से सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन आपका कह रहा है कि what is the man main purpose of poetry recitation in a language classroom, यानी कि आपका पोइट्री पढ़ाने का सबसे ज-, मतलब सबसे मेन पर्पस क्या होता है बताइए क्लासरूम में। To know the historical background of the poem, ऐसा तो कुछ नहीं है। To enjoy and appreciate the poem, या फिर to give their opinions about poem, नहीं। To become aware of the poet and his work, मुझे क्या करना पोइट और, अ, उसके वर्क से, उसके लिए अवेयर मैं क्यों होंगी। देखिए पोएम जो कहानियों से आपको क्लासरूम में पढ़ाया जाता है वो सिर्फ इसलिए पढ़ाया जाता है ताकि आप क्लास को एंजॉय कर सकते हैं, आप उसमें बोर ना हो, ठीक है। इसलिए आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ से सही हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की। टेन आपसे पूछ रहा है कि yesterday I saw blank European riding on blank elephant. देखिए अब आपको यहाँ पे क्या भरना है, आर्टिकल्स भरने हैं। अब इसमें बहुत सारे बच्चे तुरंत गलत करेंगे। यूरोपियन में आप देखेंगे कि ई से शुरू हुआ है, तुरंत आप क्या करेंगे इसमें सोचेंगे कि यार इसमें तो एन होना चाहिए, आपको लगेगा कि ये सवाल गलत है, लेकिन ये सवाल गलत नहीं है। यूरोपियन में आप देखेंगे कि जब आपका इसका हिंदी प्रोनाउंसिएशन कर रहे होते हैं तो यूरोपियन ई से शुरू हो रहा होता है, इसलिए आपका जो इसमें, अ, क-, अ, क्या कहते हैं आर्टिकल लगता है वो आपका ए लगता है, ठीक है। तो पहला हमारा ए आर्टिकल यहाँ पे आ जाएगा, yesterday I saw a European riding on. अब एलिफेंट में आपका इस तरीके से प्रोनाउंसिएशन नहीं निकल रहा है, इसलिए आपका एन आर्टिकल यूज होगा या कि एन। तो ए और एन हमारा बी नंबर में है, इसलिए आपका क्वेश्चन नंबर टेन का भी सही हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की। इलेवन आपसे कह रहा है कि चूज द करेक्ट सेंटेंस, यानी कि सेंटेंस करेक्ट आपको सही से बताना है, ठीक है। Please describe about the story, या फिर प्लीज़ डिस्क्राइब दी स्टोरी, या फिर please describe of the story, या फिर please describe to the story. इन चारों में से आपको बताना है कि कौन सा सही है, ठीक है।
तो आपको इसमें बताना है कि कौन सा सही है। तो देखो इसमें आपका जो सही होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी सही, प्लीज डिस्क्राइब द स्टोरी, ठीक है। तो जो बेसिकली जो डिस्क्राइब होता है, डिस्क्राइब हमारा कोई भी प्रीपोजिशन लेता नहीं है अपने साथ में, है ना। तो इसलिए आपका डिस्क्राइब टू भी गलत है, डिस्क्राइब ऑफ भी गलत है, डिस्क्राइब अबाउट भी गलत है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ से सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात करें तो उसमें पूछ रहा है कि प्रिजनर वॉज एक्यूज्ड खालिस्तान मर्डर, यानी कि प्रिजनर, इसमें आपको खाली स्थान में भरना है कि क्या होगा, ठीक है। देखो एक्यूज्ड ऑफ जो होता है A double C U S E D, accused of means होता है दोषारोपण करना। क्या होता है? दोषारोपण करना। क्लियर है आप सभी को? तो इसमें ऑफ आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, यानी कि prisoner was accused of murder, यानी कि प्रिजनर पर मर्डर का जो दोषारोपण था वो किया गया था। क्लियर है आप सभी को? थर्टीन नंबर में आपसे पूछ रहे हैं कि the antonym of innocent, innocent का एंटोनिम आपसे पूछा गया है, ठीक है। इनोसेंट मीन्स क्या होता है? इनोसेंट भाई वही जो बेकसूर लोग होते हैं उन्हें इनोसेंट कहते हैं। अब इसका एंटोनिम पूछा गया है, क्लेवर नहीं होगा, इग्नोरेंट भी नहीं होगा, एक्टिव भी नहीं होगा, गिल्टी बिल्कुल सही होगा आपका। बेकसूर का जो आपका बेसिकली एंटोनिम होगा वो क्या होगा? गिल्टी। गिल्टी का मतलब होता है अपराधी। क्लियर है? आपका ऑप्शन नंबर थर्टीन का डी सही हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की। फोर्टीन आपसे पूछ रहा है कि सिग्निफिकेंट का साइनोनिम क्या होगा? प्रोमिनेंट, मैग्निफिसेंट, एफिशिएंट या फिर इम्पॉर्टेंट। अब सबसे पहले तो आपको सिग्निफिकेंट मीन्स पता होना चाहिए क्या होता है। सिग्निफिकेंट मीन्स होता है महत्व, किसी चीज़ का महत्व, यानी कि इम्पॉर्टेंस, इम्पॉर्टेंट, ठीक है। तो आपका सबसे पहले तो यहाँ से डी नंबर सही हो जाएगा, क्योंकि सिग्निफिकेंट मीन्स महत्व, इम्पॉर्टेंट मीन्स भी महत्व होता है। क्लियर है? ऑप्शन नंबर डी यहाँ से सही हो जाएगा। लेकिन अब हम आपको प्रोमिनेंट की हिंदी बताते हैं। प्रोमिनेंट मीन्स क्या होता है? प्रोमिनेंट होता है जो सुस्पष्ट, यानी कि जो बिल्कुल स्पष्ट हो उसे प्रोमिनेंट कहते हैं, ठीक है। मैग्निफिसेंट क्या होता है? जो बहुत शानदार हो, भव्य हो, जो देखने में बहुत खूबसूरत हो, उसे मैग्निफिसेंट कहते हैं। एफिशिएंट क्या होता है? सक्षम, यानी कि कुशल। बहुत सारे लोग नहीं कहते हैं आपकी एफिशिएंसी कितनी है, ठीक है। तो यहाँ से आपका सारी चीज़ें आपको पता चल गई होंगी। फोर्टीन का आपका डी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन और लास्ट है आपका कि कौन सा ऐसा वर्ड है जो कि ई एन लगा के प्लूरल बनाया जा सकता है। बचपन से आप सभी यार पढ़ते आ रहे होंगे कि ऑक्स का जो प्लूरल होता है वो ऑक्सीन होता है, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर डी यहाँ से सही हो जाएगा। तो आज के ये पंद्रह क्वेश्चन रहे हमारे, आप सभी को आई होप बिल्कुल समझ में आए होंगे अच्छे से। और पंद्रह क्वेश्चन मैं पिछली वीडियो में सॉल्व करा ही चुकी हूँ। तो गाइज़ इस तरीके की और भी वीडियोज़ मैं लेकर आऊँगी। और आपको आखिरी में बता दूं, हर बार की तरह हमारे यहाँ एल टी ग्रेड का बैच चल रहा है। अगर आप सभी इंटरेस्टेड हैं तो इन नंबर्स पे कॉल कर लीजिए। बहुत ही ऑप्टिमम फ़ीस रखी गई है, अफोर्डेबल फीस है, कोई भी प्रॉब्लम आपको होगी नहीं, ठीक है। तो आई होप आपको वीडियोस हमारी पसंद आ रही होंगी और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में कुछ इसी तरीके की छोटी छोटी वीडियोस के साथ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अपना ख्याल रखिएगा।